बच्चों नमस्कार, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम गणित की कक्षा में कक्षा चार का अध्याय छः लंबाई पर चर्चाएँ करेंगे तथा कुछ अवधारणाएँ स्पष्ट करेंगे। बच्चों आपने कक्षा तीसरी में भी मापन में लंबाई के बारे में कुछ पढ़ा होगा। आपको ये चित्र याद आ रहा है बच्चों? जी हाँ, आपने इस चित्र को कक्षा तीसरी में देखा होगा। आपने इस चित्र के आधार पर ही श्यामपट्ट की लंबाई ज्ञात की थी। इसी प्रकार से आपको ये चित्र भी याद होगा। इसमें भी हमने चर्चा किया था कि दुकान में हम लंबाई के द्वारा ही कपड़ा भी खरीदते हैं। तो बच्चों आज हम उसी के आगे कुछ चर्चाएँ करेंगे जिसमें हम लंबाई का मापन करेंगे। तो बच्चों आपने कक्षा तीसरी में लंबाई का मापन भी किया था। जी हाँ, ये देखिए आपको यहाँ पे स्केल दिखाई दे रही है। इसकी सहायता से आपने कई आकृतियों की लंबाई ज्ञात की होगी। तो आइए बच्चों अब हम कक्षा चार का अभ्यास प्रारंभ करते हैं। तो बच्चों आज हम जो गतिविधि करेंगे उसमें हमें कुछ सामान की ज़रूरत पड़ेगी। ये गतिविधि आपको घर में करके देखनी है। मैं आपको बताऊंगा कि ये गतिविधि या ये खेल हम कैसे खेलेंगे। तो बच्चों इस खेल के लिए आपको शीशी का ढक्कन या माचिस की डिब्बी या खपरेल का टुकड़ा, इनके अलावा भी कुछ सामान आप उपयोग में ला सकते हैं। आपको इस सामान को जैसे शीशी का ढक्कन या माचिस की डिब्बी, उसे अपनी पैर से मारने हैं और वो जितनी दूर जाके रुकेगी तो आपको उतनी दूरी को मापन करना है, अर्थात उतनी दूरी की लंबाई ज्ञात करनी है। आप इसे अलग-अलग बच्चों के साथ खेल के देखिए और देखिए कि किस बच्चे ने कितनी लंबाई तक उस सामान को पैर से ढकेला है। बच्चों आपको नीचे एक तालिका भी दिखाई दे रही होगी। इस तालिका में आप सभी बच्चों के नाम लिखिएगा और इसे खेल के देखिएगा। ये गतिविधि आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई है। आइए बच्चों हम लोग एक और गतिविधि करके देखते हैं। इस गतिविधि का नाम है चलो कूदे लंबी कूद। तो बच्चों आपने तो लंबी कूद खेल खेला ही होगा। जी हाँ बच्चों, हमें यही खेल खेलना है। आप अपने कई साथी बच्चों के साथ ये खेल को खेलिए और देखिए कि किस बच्चे ने कितनी लंबाई की लंबी कूद की है। साथी बच्चों के साथ इस खेल को खेल के देखिए। इसमें देखिए कि किस बच्चे ने कितनी लंबाई की कूद कूदी है और जो सबसे लंबा कूदेगा वही विजेता होगा। इसमें बच्चों आपको फिर से सभी बच्चों के नाम लिख के तालिका बनानी है और ये देखना है कि किस बच्चे ने कितनी लंबाई की लंबी कूद कूदी है। बच्चों, इसे भी आप अपने दोस्तों के साथ करके देखिएगा। तालिका आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई है। अब बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों हमें टेप की मदद से भिन्न-भिन्न वस्तुओं की लंबाई ज्ञात करनी है। तो बच्चों यहाँ पे आप देखिए एक चित्र में बच्चा अपनी दरवाजे को टेप के माध्यम से नाप रहा है। जी हाँ बच्चों, आपको भी यही करना है। तो देखिए बच्चों, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि ऊपर में जो वस्तुएं हैं वह छोटी हैं तथा नीचे में जो वस्तुएं हैं वह बड़ी है। तो बच्चों आप थोड़ा अनुमान लगाइए कि ये जो वस्तुएं दी गई है इसकी लंबाई कितनी हो सकती है। बच्चों पहले आप अनुमान लगा के उन सभी अनुमान को यहाँ पे तालिका में लिख लीजिए। आप टेप तथा स्केल की मदद से इसका मापन कीजिए और ये देखिए बच्चों कि आपने जो अनुमान लगाया था वह कितना सही है या कितना गलत, या उनमें कितना अंतर आ रहा है। बच्चों ये तालिका आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई है। आप अनुमान तथा मापन दोनों के मान अपने पाठ्यपुस्तक में भरिए। बच्चों यदि आपके अनुमान और वास्तविक मान में अंतर आता है तो भी आप निराश मत होइएगा, क्योंकि जैसे जैसे आप अभ्यास करते जाएंगे बच्चों यह अंतर अपने आप कम होते जाएगा और गणित में आपका अनुमान लगाना ही महत्व रखता है। ये गणित आपके अनुमान लगाने की क्षमता का भी विकास करता है। तो बच्चों आप अनुमान को भी लिखिए और वास्तविक मान को भी लिखिए। ये तालिका आपके पाठ्यपुस्तक में दी गई है। अब बच्चों हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको मीटर तथा सेंटीमीटर में संबंध दिखाई दे रहा होगा और ये हमने पिछली कक्षा में भी देखा था कि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होते हैं या सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है। तो अब हमारा अगला अभ्यास यही है कि हम मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे। तो बच्चों, यहाँ पे आप देखिए एक अभ्यास आपको दिखाई दे रहा है जिसमें हमें चार मीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। तो आइए बच्चों, हम देखते हैं हम कैसे सेंटीमीटर में बदल सकते हैं। हम चार मीटर को कैसे लिख सकते हैं? तो हम एक मीटर धन एक मीटर धन एक मीटर धन एक मीटर लिख सकते हैं। अब बच्चों, एक मीटर बराबर कितने होते हैं? बिल्कुल सही, सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, क्या आ गया हमारे पास? सौ सेंटीमीटर धन सौ सेंटीमीटर धन सौ सेंटीमीटर धन सौ सेंटीमीटर। अब हम सबको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों? चार सौ सेंटीमीटर। या हम इसे क्या लिख सकते हैं? चार गुणित सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे बच्चों हमारे पास क्या आ गया? चार सौ सेंटीमीटर, अर्थात चार मीटर बराबर चार सौ सेंटीमीटर होते हैं। बच्चों, इसी प्रकार से कुछ अभ्यास आपको दिखाई दे रहे हैं, इसे आप करके देखिए, ये आपके पाठ्यपुस्तक में दिया गया है। बच्चों, अभी हमने मीटर को सेंटीमीटर में बदला था, अब हम सेंटीमीटर को मीटर में बदलते हैं। सेंटीमीटर छोटा होता है और मीटर बड़ा होता है, तो अब हमें छोटे को बड़े में बदलना है। तो बच्चों यहाँ देखो, हमें दिया गया है कि हमें 300 सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है। तो आइए बच्चों हम इसका अभ्यास करके देखते हैं। तो 300 सेंटीमीटर को हम कैसे लिख सकते हैं बच्चों? 100 सेंटीमीटर धन 100 सेंटीमीटर धन 100 सेंटीमीटर। अब 100 सेंटीमीटर बराबर कितने होता है बच्चों? एक मीटर। तो हमने लिख दिया एक मीटर धन एक मीटर धन एक मीटर। अब सभी को जोड़ दीजिए बच्चों, कितना आ जाएगा? तीन मीटर। तो 300 सेंटीमीटर बराबर कितने आए बच्चों? तीन मीटर। बच्चों इसी का कुछ अभ्यास आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आप इसे घर में करके देखिएगा। अब बच्चों हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं, कुछ पेन है, पेंसिल है, पत्ती है, चम्मच है और चाकू है। बच्चों हमें इसकी भी लंबाई ज्ञात करनी है। तो बच्चों आपके पास स्केल है, आप इन सभी वस्तुओं की लंबाई ज्ञात कीजिए तथा नीचे जो रिक्त स्थान दिया गया है उसमें उसके मान को लिख दीजिए। ये आपके पाठ्य पुस्तक में दिया गया है, आप इसे करके देखिए। अब बच्चों हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम दो लंबाइयों को आपस में जोड़ सकते हैं।
या लंबाइयों को कैसे जोड़ा जाता है। तो बच्चों, यहाँ पे अभ्यास के रूप में मैं एक प्रश्न ले रहा हूँ जो आपके पाठ्यपुस्तक में दिया गया है। आइए उसमें हम देखते हैं कैसे जोड़ सकते हैं। रीटा के घर की दूरी कुएँ से 42 मीटर 35 सेंटीमीटर है। रेखा के घर की दूरी रीटा के घर से 25 मीटर 40 सेंटीमीटर है। तो बताओ रेखा का घर कुएँ से कितना दूर है। बच्चों, नीचे आपको एक चित्र भी दिखाई दे रहा है जिसमें रेखा का घर और रीटा का घर दोनों बनाया गया है। आप देखिए कि कुएँ के पास रीटा का घर है और उसके बाद रेखा का घर है और दोनों के बीच की दूरी हमको दी गई है। अब हमें कुएँ से रेखा के घर की दूरी पूछ रहे हैं। तो बच्चों, हम दोनों की दूरी को यदि जोड़ देंगे तो हमें कुएँ से रेखा के घर की दूरी प्राप्त हो जाएगी। तो बच्चों, आइए हम जोड़ के देखते हैं। यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि हम लंबाई को जोड़ते समय मात्रक का विशेष ध्यान रखते हैं, अर्थात हम सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में जोड़ेंगे और मीटर को मीटर में जोड़ेंगे। तो देखिए बच्चों, हमने दोनों दूरियों को स्पष्ट रूप से लिख दिया है, 42 मीटर 35 सेंटीमीटर और दूसरी दूरी है 25 मीटर 40 सेंटीमीटर। तो देखिए बच्चों, हमने सेंटीमीटर के नीचे सेंटीमीटर लिखा और मीटर के नीचे मीटर लिखा। अब बच्चों, जैसे हम सामान्यतः जोड़ते हैं, आपको उसी प्रकार से इन दोनों मान को जोड़ देना है। आप 35 में 40 जोड़ दीजिए बच्चों, कितना आ जाएगा? 75। और उसके पीछे आप क्या लिखेंगे? सेंटीमीटर, क्योंकि हम किसको जोड़ रहे हैं? सेंटीमीटर को। इसी प्रकार आप 42 मीटर में 25 मीटर जोड़ दीजिए, कितना आएगा? सड़सठ मीटर। तो हमारा कुल मान कितना हो गया बच्चों? सड़सठ मीटर 75 सेंटीमीटर। तो अब हम कह सकते हैं कि रेखा का घर कुएँ से सड़सठ मीटर 75 सेंटीमीटर की दूरी पर है। इसी प्रकार से बच्चों, और भी कुछ अभ्यास आपको पाठ्यपुस्तक में दिए गए हैं, आप उसे करके देखिए। अब बच्चों हम देखते हैं कि यदि लंबाई के मापन में घटाना आ जाए तो हम कैसे लंबाई को आपस में घटाएंगे। तो आइए बच्चों, इसका भी एक अभ्यास हम करके देखते हैं। तो बच्चों, अभ्यास के रूप में मैं आपके पाठ्यपुस्तक से एक प्रश्न ले रहा हूँ।
जैसे पहला पेड़ तीसरे पेड़ से 45 मीटर 50 सेंटीमीटर की दूरी पर है, दूसरा पेड़ तीसरे पेड़ से 25 मीटर 20 सेंटीमीटर की दूरी पर है। तो बताओ पहले व दूसरे पेड़ के बीच में कितनी दूरी है? तो बच्चों, आपको नीचे चित्र दिखाई दे रहा है। तो बच्चों, आपको पहले और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी दी गई है और दूसरे और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी दी गई है। अब बच्चों, आपसे पूछ क्या रहा है? पहले और दूसरे पेड़ के बीच की दूरी। आप चित्र में देखिए, यदि हम पहले और तीसरे पेड़ के बीच की जो दूरी है उसमें से दूसरे और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी को घटा दें तो हमें क्या मिल जाएगा बच्चों? जी हाँ, पहले और दूसरे पेड़ के बीच की दूरी। तो आइए बच्चों, हम पहले और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी में से दूसरे और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी को घटा देते हैं। तो देखिए बच्चों, हमें पहले और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी कितनी दी गई थी? 45 मीटर और 50 सेंटीमीटर। और दूसरे और तीसरे पेड़ के बीच की दूरी दी गई थी 25 मीटर और 20 सेंटीमीटर। बच्चों, जिस प्रकार से हमने जोड़ने में सेंटीमीटर के नीचे सेंटीमीटर लिखा था और मीटर के नीचे मीटर लिखा था, उसी प्रकार से हम घटाने में भी सेंटीमीटर के नीचे सेंटीमीटर लिखते हैं और मीटर के नीचे मीटर लिखते हैं। तो देखिए बच्चों, हमने यहाँ पे उसे लिख दिया है। अब बच्चों, आप 50 सेंटीमीटर में से 20 सेंटीमीटर घटाएंगे तो कितना आएगा बच्चों? जी हाँ, 30 सेंटीमीटर। और 45 मीटर में से 25 मीटर घटाएंगे तो कितना आएगा बच्चों? 20 मीटर। तो इस प्रकार हमने घटाना कर लिया। कितना आया बच्चों? तो 20 मीटर और 30 सेंटीमीटर। तो हम कह सकते हैं कि पहले पेड़ और दूसरे पेड़ के बीच की दूरी 20 मीटर और 30 सेंटीमीटर होगी। अब बच्चों, इसी प्रकार से घटाने के कुछ अभ्यास आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ये आपका गृह कार्य है, इसे करके देखिए। और यदि बच्चों आपको कोई भी समस्या आती है तो आप अपने शिक्षक से संपर्क कीजिएगा। अब बच्चों, हम आपसे मिलेंगे लंबाई के ही भाग दो में कुछ नई अवधारणा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।